हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं डॉक्टर एन सिंह, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों चलिए आज मैं आप लोग को सेंधा नमक और जो सफ़ेद नमक होता है जिसको लोग खाते हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा। दोनों में अंतर बताऊंगा कि सेंधा नमक खाने से हमें क्या फ़ायदे हैं और जो है सफ़ेद नमक खाने से हमें क्या नुकसान है या क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों इसके बारे में पूरा जानने से पहले मेरा चैनल ये सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, क्योंकि दोस्तों इस तरह की कोई भी वीडियो बने तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बताता हूं सफ़ेद नमक के बारे में। सफ़ेद नमक जो होता है दोस्तों इसको समुद्री नमक कहते हैं। यह समुद्र में जो उसका कचरा होता है उससे निकाला जाता है और दोस्तों इसको ही रिफाइन करके लोग लाते हैं और जो है मार्केट में बेचते हैं और लोग घरे में ला करके खाते हैं। दोस्तों मैं बता दूं कि सोडियम क्लोराइड इसका नाम होता है, इसका रासायनिक सूत्र होता है एन ए सी एल। दोस्तों सोडियम क्लोराइड का सबसे बड़ा गुण होता है हमारे शरीर में जो टॉक्सिन होता है उसको बाहर निकलने नहीं देता है, उसको जमा करके रखता है। और दोस्तों जब हमारे शरीर में टॉक्सिन बाहर नहीं निकलता है तो हमारे शरीर में अनेकों प्रकार की समस्याएं होती हैं। हमारे स्किन डिजीज से लेकर के किडनी लीवर तक की समस्याएं होने लगती है, यहाँ तक कि नसों में ब्लॉकेज होने लगता है, बी पी हाई होने लगती है। इसका आ, सबसे बड़ा कारण होता है दोस्तों जो हमारे शरीर में टॉक्सिन होता है अगर बाहर नहीं निकल रहा है तो अनेकों प्रकार की भी बीमारियां हो सकती हैं। यही कारण होता है कि बहुत से लोगों को ज़्यादा नमक खाने के कारण जो है बी पी हाई हो जाती है या ब्लॉकेज होने लगते हैं या शरीर में अनेकों प्रकार के टॉक्सिन जमा होने लगते हैं। दोस्तों जो ये सोडियम क्लोराइड होता है एक जो हमारे शरीर के टॉक्सिन को जमा करके रखता है, इस टॉक्सिन को निकालने के लिए हमको बहुत हार्ड मेहनत करनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, एक्सरसाइज करना पड़ता है, तब जा कर के पसीने के साथ ये विषैले पदार्थ या टॉक्सिन हमारे शरीर से बाहर आते हैं। ये हमारे लिए हर प्रकार से जो है नुकसानदेह होता है, लेकिन लोग आज जो है इसका सेवन कर रहे हैं। दोस्तों मैं आप आपको बता दूं कि हमको सेंधा नमक क्यों खाना चाहिए। आज आपको सेंधा नमक के फायदे बताऊंगा। दोस्तों सेंधा नमक जो होता है पोटेशियम क्लोराइड होता है। पोटेशियम क्लोराइड का काम होता है दोस्तों जो हमारे शरीर में टॉक्सिन होता है उसको बाहर निकाल कर फेंक देता है। हमारे शरीर में जितने भी जहरीले पदार्थ होते हैं उसको बाहर निकाल कर फेंक देता है। सेंधा नमक को मैं बता दूं कि इसको जो है rock salt भी कहते हैं। यह प्राकृतिक नमक होता है, यह कुदरती नमक होता है, यह कहीं से बनाया नहीं जाता है, यह पहाड़ों के चट्टानों में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा जो है हिमालय के चट्टानों में जो है और लाहौर में पाया जाता है, वहाँ के चट्टानों में। दोस्तों लाहौर बहुत, जब हमारे देश में जो है बंटवारा नहीं हुआ था तो उस समय भारत में ही होता था और भारत में बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है सेंधा नमक हुआ करता था। लेकिन आज बंटवारे के बाद जो है लाहौर पाकिस्तान में चला गया है और वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है सेंधा नमक पाया जाता है। दोस्तों मैं बता दूं कि इसको अब जो है Lahori namak के नाम से भी जाना जाता है। यह कई कलर में भी होता है, हल्का जो है रेड कलर में होता है, सफ़ेद कलर में भी होता है, येलो टाइप में भी होता है। लेकिन जो यह चट्टानों में यह बनता है दोस्तों, इसका निर्माण चट्टानों से होता है सेंधा नमक का, और यह बिल्कुल शुद्ध होता है। इसमें बहुत सारे मिनरल खनिज पाए जाते हैं। मैं बता दूं दोस्तों कि किसी ज़माने में जो है लोग जो है बोरियों में या मिट्टी के बर्तनों में भर भर करके अपने घरों में रखते थे और इसका खाने में सेवन किया करते थे। और दोस्तों उस समय के लोग बहुत ही मजबूत हुआ करते थे और बहुत उनकी इम्यूनिटी पावर होती थी, बहुत स्ट्रांग होती थी, जल्दी बीमार नहीं होते थे। उनके शरीर में जो है मिनरल्स की आ, ये जो खनिज तत्व होते हैं, पोषक तत्व होते हैं, उनकी कमी नहीं होती थी। जब अंग्रेज हमारे देश में हुकूमत करने आए तो उन सबों ने देखा कि यहाँ के लोग जो है बहुत ज़्यादा मजबूत है और इम्यूनिटी पावर उनकी बिल्कुल स्ट्रांग है, जल्दी बीमार नहीं होते हैं, बहुत ही शक्तिशाली हुआ करते थे। तो उन्होंने जाना कि आखिरकार ये खाते क्या है, तो उन्होंने पता लगाया कि यहाँ के लोग जो है सफ़ेद नमक नहीं खाते हैं, सेंधा नमक का प्रयोग करते हैं और इसलिए इतना मजबूत है, इनकी इम्यूनिटी पावर इतनी स्ट्रांग है। तो अंग्रेजों ने इनको कमज़ोर करने के लिए जो है सफ़ेद नमक के बारे में बताया। इन्होंने कहा कि जो है सेंधा नमक खाने से जो है तमाम बीमारियां होती हैं, इनके शरीर में रोग होता है, घेंघा रोग होता है और भ्रांतियां फैलाए, क्योंकि यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, बहुत पिछड़े थे, इसलिए विश्वास कर लिए और जो है धीरे धीरे सफ़ेद नमक लाने लगे लोग, जो है सफ़ेद नमक खाने लगे और सेंधा नमक को भूलते गए। आज की जनरेशन ऐसा है कि सेंधा नमक को खाना ही भूल गई और सफ़ेद नमक का ही सिर्फ प्रयोग करते हैं। सेंधा नमक जो होता है ये हमारे शरीर के लिए एक अमृत के समान होता है। चलिए मैं बता दूं कि सेंधा नमक का रासायनिक सूत्र क्या होता है, रासायनिक नाम क्या होता है। इसको जो है पोटेशियम क्लोराइड के नाम से हम जानते हैं। सेंधा नमक जो है पोटेशियम क्लोराइड होता है। ये हमारे शरीर में जो टॉक्सिन होते हैं उसको बाहर निकाल कर फेंक देता है। जो भी टॉक्सिन हमारे स्किन में हो, चाहे हमारे किडनी में, चाहे हमारे लीवर में है, सब फिल्टर करके बाहर निकाल देते हैं और जितना भी जहरीला हमारे शरीर में पदार्थ होता है उसको बाहर निकाल देता है। सेंधा नमक में लगभग जो है चौरानवे पोषक तत्व माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। दोस्तों मैं बता दूं कि इतने पोषक तत्व माइक्रो न्यूट्रिएंट्स लाने के लिए हमें अपने शरीर पर लगभग लाखों रुपया खर्च करने पड़ेंगे, तब जाकर के हमें इतने पोषक तत्व और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हमारे शरीर को मिल पाएंगे। इतने पोषक तत्व आपको स्वस्थ रखने के लिए बहुत ही काफ़ी हैं। लगभग मैं बता दूं दोस्तों कि इसमें बाईस पोषक तत्व ऐसे हैं कि हमको शरीर हमारे शरीर को स्वस्थ रखने में पूरी मदद करते हैं और लगभग जो है एक सौ तीस बीमारियों से हमको बचाते हैं।
दोस्तों मैं बता दूं कि सेंधा नमक में मुख्य रूप से जो है आयोडीन पाया जाता है, लिथियम पाया जाता है, मैग्नीशियम पाया जाता है, लोहा पाया जाता है जिसको आयरन कहते हैं, जस्ता पाया जाता है, मिनरल और सोडियम, फास्फोरस, पोटेशियम क्लोराइड इत्यादि पोषक तत्व हमें सिर्फ जो है हमारे सेंधा नमक से मिल जाएंगे। अगर हम सेंधा नमक का उपयोग करते हैं तो ये हमें बिल्कुल फ्री में मिल जाते हैं। इस नमक को खा करके हम चाहें तो दिन भर उपवास रख सकते हैं। आप जैसा कि देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो उपवास में जो है इसको जो है खाते हैं, लेकिन इसका मतलब नहीं समझते हैं कि हम उपवास में क्यों खाते हैं। दोस्तों इसको खाने से हमारे शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहती है और जो है कमजोरी हमारे शरीर को नहीं लगती है। इतने जो है पोषक तत्व के अलावा इसमें चौरासी प्रकार के मिनरल्स भी पाए जाते हैं। और इतना ही नहीं दोस्तों, हमारे शरीर के हड्डियों को भी यह मजबूत रखता है, कमज़ोर नहीं होने देता है। हमारे मसल्स को भी बहुत मजबूत रखता है, हमारे शरीर के श्वसन तंत्रिका तंत्र को और जो साइनस को भी सही रखता है। इतना ही नहीं दोस्तों, यह बहुत ही अच्छा डिटॉक्सीफायर होता है जो कि हमारे शरीर को डिटॉक्सीफाई कर देता है, जो हमारे टॉक्सिन होते हैं बाहर निकाल देता है। इसको खाने से अच्छी नींद भी आती है। अगर आप बी पी के मरीज हैं तो दो चम्मच पानी में डाल करके अगर सुबह स्नान किया करें तो आपकी बी पी जो है मेंटेनेंस रहेगी। अगर आपकी बी पी लो हो गई हो तो आधा चम्मच गिलास में घोल करके इसको पी लीजिए, दस मिनट में आपकी बी पी जो है मेंटेनेंस हो जाएगी। सेंधा नमक खाने से दोस्तों मैं बता दूं कि आंखों की रोशनी जल्दी नहीं जाती है और जिसकी आंखों की रोशनी बहुत तेज़ी से घट रही है तो खाने में सेंधा नमक का प्रयोग करें, बहुत ही कंट्रोल रहेगा और उनकी आंखों की रोशनी जल्दी नहीं जाएगी। गर्भावस्था में इसका सेवन करने से महिलाओं में जो कमजोरी होती है वो कमजोरी नहीं होगी, क्योंकि उनको जो है पोषक तत्व तो मिलेंगे, इसमें आयरन की भी मात्रा है, इसलिए उनको कमजोरी नहीं होगी। इसके अलावा यह मर्दानी ताकत को भी बनाए रखता है, शरीर में नपुंसकता नहीं आने देता है। मेंटली, फिजिकली और सेक्सुअली तीनों पे बहुत ही अच्छा इसका काम है। यह हर तरह से मजबूत रखता है। अगर आपको कमजोरी किसी भी प्रकार से है, अगर आपको चक्कर आ रहा है, एक गिलास पानी में घोल बना करके इसको पी लीजिए, दस मिनट में आपका बिल्कुल चक्कर आना कम हो जाएगा और आपके शरीर बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगी। डिप्रेशन है अगर आपको, अगर आप तनाव में हैं तो इसको अगर आप सेवन करते हैं तो आपका डिप्रेशन भी धीरे धीरे खत्म हो जाएगा, आपका तनाव मुक्त भी हो जाएगा। दोस्तों मैं बता दूं कि किसी को अगर आर्थराइटिस है, जोड़ों की समस्या है, तो इसका सेवन करने से धीरे धीरे आर्थराइटिस की भी समस्या खत्म हो जाती है। हमारे लीवर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है, जो कि पाचन क्रिया को सही रखता है, भूख को भी बढ़ाता है और जो हम भोजन करते हैं सही से पचा भी देता है। इतना ही नहीं दोस्तों, पीलिया में बहुत ही अच्छा काम करता है और लीवर फैटी अगर आपका हो गया तो उसमें भी बहुत फायदेमंद होता है। अगर कोई हार्ड भोजन हमको करना है, आ, करने से पहले कुछ थोड़ा सा पहले अदरक और सेंधा नमक को जो है एक ही में कूच करके उसका सेवन कर लें। उसके बाद कुछ हार्ड भोजन करें या आ, ऐसा भोजन करें जो आसानी से नहीं पचता हो, तो आसानी से वो हमारा भोजन पच जाएगा। अदरक और सेंधा नमक का एक साथ प्रयोग करें खाना खाने से पहले, अगर ऐसा कुछ खाना है तो। इसके अलावा दोस्तों पेट में जो बदहजमी होती है उसको दूर करता है, पेट में गैस नहीं बनने देता है। अगर पेट में मरोड़ है तो एक गिलास गुनगुना पानी में इसको लेकर के सेवन करें, जो पेट का मरोड़ होता है वो भी सही हो जाता है और बिल्कुल तुरंत आराम हो जाता है। दोस्तों ये सेंधा नमक हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है, एक तरह से हमारे लिए वरदान है। बस इस वीडियो के माध्यम से मैं यही बताऊंगा कि अगर आप समुद्री नमक खा रहे हैं, सफ़ेद नमक खा रहे हैं तो उसका सेवन न करें, क्योंकि दोस्तों जो प्लास्टिक में समुद्री नमक भर करके आता है दोस्तों उसमें बहुत ही खतरनाक जो है केमिकल मिलाया जाता है, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदेह होता है। उस केमिकल का नाम होता है एल्यूमिनियम सिलिकेट और दूसरा होता है दोस्तों पोटेशियम आयोडेट। ये हमारे शरीर में जल्दी बाहर आते नहीं है, इसके लिए बहुत हार्ड परिश्रम करना पड़ता है, तब जा करके ये केमिकल हमारे शरीर से बाहर निकलते हैं। और दोस्तों इसको जो है हमारी किडनी आसानी से फिल्टर नहीं कर पाती है, इसके वजह से हमारी किडनी पे भी इफेक्ट पड़ता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को कहूँगा कि जो सेंधा नमक है उसका प्रयोग करें और जो बाजार का सफ़ेद नमक है उसको अवॉइड करें, क्योंकि सेंधा नमक खाने से हम स्वस्थ रहेंगे, हमारा परिवार स्वस्थ रहेगा, जल्दी कोई बीमारी नहीं होगी, हमारे शरीर में कमजोरी किसी प्रकार की नहीं होगी। और सफ़ेद नमक जो है एक तरह से जहर का काम करता है हमारे शरीर में, उसको जो है अपने घर से बाहर निकाल कर फेंकिए। अगर मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। नमस्कार।